आज हम देखने वाले हैं ncvt जून 2019 का पेपर। ये फर्स्ट ईयर का पेपर था, एनुअल सिस्टम वालों के लिए आया था, टेंथ पास की जो ट्रेड्स हैं उनके लिए, और टेंथ पास की ट्रेड्स में जो एक साल की ट्रेड हैं उनके लिए केवल। engineering drawing का पेपर है। इससे पहले मैं 2019 का एक पेपर और सॉल्व करा चुका हूं जो एट्थ पास की ट्रेड्स के लिए आया था। आइए देखते हैं। तो इस पेपर में चार क्वेश्चन आए थे टोटल। इन चार क्वेश्चंस में फर्स्ट क्वेश्चन था write the following sentence in single stroke vertical capital letter of 16 M M height. 16 M M की हाइट में सिंगल स्ट्रोक में लिखना था। सिर्फ आपको एक स्टेटमेंट है, never use a dull pencil, इसको लिखना था सिर्फ। क्वेश्चन नंबर दो है ड्रॉ सिम्बॉल्स ऑफ दस सिम्बॉल, आपको अलग अलग आइटम्स दिए हैं दस और उनके सिम्बॉल्स बनाने थे। क्वेश्चन नंबर तीन था draw free hand sketch of any two, कि किसी भी दो के फ्री हैंड स्केच बनाने थे जिसमें वर्नियर कैलिपर, कोई भी एक file, any type of file, कोई भी एक शाह और ड्रिल बेट, कोई भी एक ड्रिल बेट। और इसके अलावा एक क्वेश्चन था जो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में आपको बनाना था। आइए देखते हैं। सो क्वेश्चन नंबर वन है आपकी स्क्रीन पर, write the following sentence in single stroke vertical capital letters of 16 M M height, never use a dull pencil. Never use a dull pencil सिर्फ आपको ये लिखना था। तो इसमें आपको याद रखने वाली बात ये थी कि एक तो आपको हाइट दी है 16 एम एम हाइट दी है, तो आपको ये हाइट जो लेनी थी 16 एम एम, सबसे पहले आप एक लाइन खींचेंगे और उसके नीचे 16 एम एम डिस्टेंस पर एक दूसरी लाइन खींचेंगे। ठीक है, इस तरह आप दो लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद आपको पता है कि सिंगल स्ट्रोक में लिखना है या डबल स्ट्रोक में लिखना है। आपसे बोला है सिंगल स्ट्रोक में लिखना है, तो सिंगल स्ट्रोक के लिए सेवन बाई फोर का रेशो आपको यूज़ करना है। सेवन बाई फोर क्या है, हाइट और विड्थ का रेशो। अगर हाइट सात है तो विड्थ कितनी होगी, चार होगी। इस तरह से अगर हाइट सोलह दी है आपको तो विड्थ कितनी होगी, नाइन पॉइंट वन फाइव। तो अप्रोक्सीमेट नाइन का आपको ले लेना है एक पॉइंट, अप्रोक्सीमेट नाइन पर आपको एक पॉइंट, और इस तरह से नाइन नाइन की डिस्टेंस पर फिर यहाँ से नाइन, इस तरह से आपको, जैसे कि नेवर में पांच वर्ड हैं तो आपको इस तरह से पांच वर्ड बना लेने हैं, पांच इस तरह से ब्लॉक बना लेने हैं। इन ब्लॉक के अंदर आपको एन ई वी ई आर लिख देना है। इन ब्लॉक के अंदर आपको क्या करना है, एन ई वी ई और आर, इस तरह से आपको लिख देना है। सिर्फ इस तरह से आपको never use a dull pencil, इस तरह से आप पूरा लिख लेंगे। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अगर आपसे डबल स्ट्रोक बोलता तो आपको सेवन बाई फाइव में लिखना होता। सिंगल स्ट्रोक और डबल स्ट्रोक क्या होते हैं इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, वहां आपको डिटेल में बताऊंगा। अभी के लिए सिर्फ इतना ही कि सिंगल स्ट्रोक जो होता है वो, वो होता है जहां आपको जो भी मोटाई है, जो भी आप अक्षर लिख रहे हैं उसकी मोटाई है, तो उस पूरी मोटाई को सिर्फ एक स्ट्रोक में लेना है। एक स्ट्रोक मतलब आपको एक बार पेंसिल यूज़ करना है और उस जो भी आप, आप अक्षर लिख रहे हो उसकी पूरी मोटाई आ जाए, तो ये क्या है, तो ये सिंगल स्ट्रोक है, इसीलिए आप इसको सिंगल स्ट्रोक बोलते हो। अगर एक बार में पूरी मोटाई नहीं आ पा रही, जैसे कि अगर एक बार में मोटाई आ रही होती तो ये क्या है, एक बार में पूरी मोटाई आ गई। लेकिन अगर आपको अक्षर कैसे लिखना है, मोटा ज़्यादा, अब आपको क्या करना पड़ेगा, ये दूसरी बार भी पेंसिल को यूज़ करना पड़ेगा। और जब आप दो बार पेंसिल का यूज़ करते हो तो इस तरह से जो ज़्यादा मोटाई का जो वर्ड है उसके लिए आप एक से ज़्यादा बार पेंसिल को यूज़ करोगे तो ये क्या है, डबल स्ट्रोक। आइए देखते हैं आप क्वेश्चन नंबर टू। तो आपको सिर्फ सिंबल ड्रॉ करने थे, तो ये सिंबल्स हैं, आपको याद रखने हैं। डायोड का सिंबल है ये, अलग-अलग सिंबल्स आपकी स्क्रीन पर हैं। ये है डायोड के लिए, ये है इलेक्ट्रिक बल्ब के लिए या लैंप के लिए, ये है आपका फैन, ये है स्विच। स्विच में दो तरह के होते हैं, एक ओपन स्विच और क्लोज स्विच। तो ये है ओपन स्विच का और ये है क्लोज स्विच का। रेजिस्टेंस के लिए दो तरह के सिंबल्स होते हैं, आपकी स्क्रीन पर दोनों ही हैं, आपको ये याद रखने हैं। इसके बाद वेरिएबल कैपेसिटर का आपसे पूछा था, तो कैपेसिटर का जो होता है वो होता है ये, और वेरिएबल कैपेसिटर है तो इसमें आप इस तरह से क्रॉस लगा देते हो, तो आपकी स्क्रीन पर आपको दिख ही रहा है वेरिएबल कैपेसिटर का। इसके बाद आई सेक्शन ऑफ स्टील है, तो आई सेक्शन ऑफ स्टील के लिए आई ये सिंबल होता है उसका। वेल्ड जॉइंट, वेल्ड जॉइंट में दो तरह की जॉइंट होते हैं, एक होता है लैप जॉइंट, एक होता है बट जॉइंट। जब एक के ऊपर एक प्लेट होती है तो वो होता है लैप, मतलब ओवरलैपिंग की हुई है आपने, तो उसको हम बोलते हैं लैप जॉइंट। और जब एक के बगल में एडजेसेंट साइड में रखी होती है दूसरी, तो हम उसको बोलते हैं बट जॉइंट। तो दो तरह के जॉइंट थे, मैंने आपको जॉइंट्स भी आपको यहाँ बता दिए, और वेल्डिंग जॉइंट में आप इनमें से कोई भी एक बना सकते हैं। इसके बाद फ्यूज, फ्यूज में आपको दिख रहा है कि ये फ्यूज का सिंबल है। इसके बाद ट्रांजिस्टर, दो तरह के ट्रांजिस्टर होते हैं, एनपीएन ट्रांजिस्टर और पीएनपी ट्रांजिस्टर। ये है एनपीएन ट्रांजिस्टर, ये है पीएनपी ट्रांजिस्टर, दोनों के सिंबल्स आपके सामने हैं, इसमें से आप कोई भी बना सकते हो। अब देखो जो वेल्डिंग जॉइंट्स होते हैं वो जनरली कोई भी वेल्डिंग हो वो तीन तरह के, उसमें से तीन तरह में उसको क्लासीफाई किया गया है, जैसे बीड, फिलेट वेल्ड और ग्रूव वेल्ड। जब हम जैसे कि यहाँ आपको दिख रहा है कि आपने क्या किया है, ग्रूव भरा हुआ है, है ना, तो ये क्या है, ग्रूव। फिलेट वेल्ड होता है जहाँ आप भरते हैं, भराव करते हैं, तो ये आपको दिख रहा है कि आपने क्या किया है, लैप जॉइंट है ये, जिस लैप जॉइंट में आपने फिल किया है तो इसको आप क्या बोलोगे, फिलेट वेल्ड। इसी तरह से एक बीड होता है, ज़्यादातर आप जो सबसे ज़्यादा यूज़ करते हो वो कौन सी वेल्डिंग होती है, वो बीड वेल्डिंग ही होती है। तो आपको समझ आए होंगे। आइए देखते हैं question number three. Question number three में आपको vernier caliper, any type of file, saw और ड्रिल बिट, इसमें से कोई भी दो बनाने थे। तो सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर एक वर्नियर कैलिपर, इस वर्नियर कैलिपर के अलग-अलग पार्ट्स, जैसे कि ये है इंटरनल जॉ, ये है एक्सटर्नल जॉ, ये है लॉकिंग स्क्रू, इससे आप इसको लॉक कर सकते हो। ये है इंपीरियल स्केल, इसको आप बोलते हो इंपीरियल स्केल, ठीक है। और ये बाहर वाली जो स्केल होती है इस तरफ की, इसको आप बोलते हो मैट्रिक स्केल, जिसमें इंच में रीडिंग्स होगी।
और इससे आप डेप्थ मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं आप इसको, है ना, इसको आप बोलते हो ब्लेड, डेप्थ मेजरिंग ब्लेड। तो जो एक्सटर्नल जॉ होते हैं उससे आप क्या करते हो, मान के चलो ये एक सिलेंडर है और आपको क्या करना है, इसका एक्सटर्नल डायमीटर पता करना है। तो आप कैसे पता करेंगे, इसके एक्सटर्नल जॉ में आप क्या करेंगे, एक्सटर्नल जॉ के यहाँ आप इसको लगाएँगे और इसकी जो भी डिस्टेंस होगी उसको आप मेजर कर लेंगे। इसी तरह से अगर आपको इसका इंटरनल डायमीटर पता करना होता तो आप इसको इस तरह से यहाँ लगाएँगे, ठीक है। तो इंटरनल जॉ में को, को यूज़ करके आप इंटरनल डाया पता करते हैं और एक्सटर्नल जॉ को यूज़ करके एक्सटर्नल डाया पता करते हैं। ये ऑर्डिनरी टाइप का था एक वर्नियर कैलिपर। आइए देखते हैं अगला। ये आपके सामने वर्नियर कैलिपर ही है और डिजिटल टाइप का है। इसमें क्या होता है कि आपको रीडिंग डिजिटली मिल जाती है, आपको रीडिंग को पढ़ना नहीं पड़ता, है ना। इसमें आपको रीडिंग को पढ़ना नहीं होता, आपको ऑटोमेटिकली रीडिंग स्क्रीन पर मिल जाती है। इसमें लेकिन आपको क्या करना पड़ता है, इसका कैली-, कैलिब्रेशन करना होता है। सबसे पहले जीरो पर लेके आते हो आप इसको और जीरो बटन, यहाँ जीरो बटन होता है एक, उसको आप प्रेस करते हो। इसको आप जीरो सेटिंग भी बोलते हो, है ना। और पावर ऑन और पावर ऑफ, ये दो बटन भी आपको इसमें मिलते हैं। उसी से आप पावर ऑन करते हो और ऑफ करते हो। बाकी सब सेम है, सिर्फ आपको यहाँ रीडिंग नहीं पढ़ना होता और आपको रीडिंग डिजिटल फॉर्म में स्क्रीन पर दिख जाती है। तो एग्जाम में इन दोनों में से आप किसी को भी बना सकते हो। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो अच्छे से और जब एग्जाम में आए तो इसको आपको बनाना है, अच्छे से आप इसकी प्रैक्टिस कर लो। तो इसके बाद आप देखते हैं जो आपको आया है एनी टाइप ऑफ फाइल। तो सबसे पहले फाइल होता क्या है, फाइल मतलब इसको आप हिंदी में बोलते हो रेती। जनरली ये फाइनिंग करने के काम आती है, इसीलिए आप इसको क्या बोलते हो, फाइल बोलते हो। या घिसने के काम आती है। रेती का क्या काम होता है, घिसना, है ना। तो इसकी, इसके बारे में जो क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, तो पहला क्वेश्चन है कि फाइल की लंबाई क्या होती है, फाइल की लंबाई कहाँ से कहाँ तक होती है। तो फाइल की लंबाई यहाँ से नहीं होती है, फाइल की लंबाई कहाँ से होती है, फाइल की लंबाई होती है उसकी हील से लेकर और पॉइंट तक, हील से लेकर पॉइंट तक। ये जो लंबाई होती है, इसी लंबाई को आप क्या बोलते हो, फाइल की लंबाई बोलते हो, ठीक है। जो मेन पार्ट होता है इसके ऊपर का, इसको आप बोलते हो फेस। जो साइड वाला पार्ट होता है इसको आप बोलते हो एज, और सबसे आगे वाला जो पॉइंट है इसको आप बोलते हो पॉइंट। काफ़ी तरह की मार्केट में फाइल्स अवेलेबल होती हैं और जनरली जो हैंडल है वो प्लास्टिक का नहीं होता है, जनरली वुड का होता है। यहाँ आपको प्लास्टिक का दिखाया गया है। चलिए देखिए, तो इसमें आपको वही है सेम, सिर्फ इसमें मैंने हैंडल को चेंज किया है और आपको दिखाया है कि वुड का हैंडल होता है और वो किस तरह से लगा होता है। इस पार्ट को जहाँ ये ज्वाइन होता है उसको आप बोलते हो शोल्डर। हैंडल फेरल जो पार्ट गोल होता है आपको पता है, जिससे कि ब्लॉक होता है, ये अपनी जगह पर ही बना रहे। और हील आप बोलते हो उस पार्ट को जहाँ कोई भी किसी भी तरीके की थ्रेडिंग नहीं की जाती, किसी भी तरीके की कटिंग नहीं की जाती। फाइल लेंथ आपको मैंने बताया अभी, टिप आपको पता है, साइड आपको पता है और एज आपको पता है।
अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ फाइल। फाइल को इसके शेप के आधार पर कितने पार्ट्स में बांटा है। काफ़ी होते हैं वैसे तो, इसके काफ़ी सारे तरीके से इसको आपने अलग-अलग तरह से पार्ट्स में डिवाइड किया है, लेकिन शेप के आधार पर इनको जो मेनली डिवाइड किया है वो छः छः तरीके की फाइल होती है। सबसे पहले हेड फाइल। हेड फाइल में क्या होता है कि रेक्टेंगुलर होता है, इसका क्रॉस सेक्शन होता है रेक्टेंगुलर। सबसे ऊपर वाली आप देख रहे हैं, इसका क्रॉस सेक्शन कैसा है, रेक्टेंगुलर है, और पूरे में ये सेम, इसकी लेंथ पूरी थ्रू आउट द लेंथ ये कैसी है, सेम है। इसके बाद फ्लैट फाइल में क्या होता है, क्रॉस सेक्शन तो रेक्टेंगुलर होता है, लेकिन ये कम, पहले कम होता है और फिर धीरे धीरे बढ़ता जाता है। धीरे धीरे ये आप देख रहे हैं लंबाई के हिसाब से बढ़ रहा है, है ना। इसकी जो थिकनेस है, इसकी जो विड्थ है वो बढ़ रही है। फिर हाफ राउंड, हाफ राउंड आपको पता है इसका क्रॉस सेक्शन कैसा होता है, सेमी सर्कुलर होता है। एक तरफ से ये फ्लैट होती है और दूसरी तरफ सर्कुलर होती है। फिर राउंड फाइल, राउंड फाइल है तो इसका क्रॉस सेक्शन कैसा होगा, ये पूरी तरह से गोल होती है। इसके बाद स्क्वायर फाइल, तो स्क्वायर फाइल कैसी होती है, चारों तरफ से स्क्वायर, मतलब इसका जो क्रॉस सेक्शन है वो कैसा होता है, स्क्वायर शेप का होता है। इसके बाद ट्रायंगुलर फाइल, ट्रायंगुलर फाइल कैसी होती है, ट्रायंगल के शेप की होती है। और आपकी स्क्रीन पर इसी तरह से ट्रायंगुलर में ही अगर मान के चलो कि जीरो से बढ़ रही है, धीरे धीरे जीरो से और ट्रायंगुलर शेप में बढ़ रही है, तो उसको आप बोलोगे ट्रायंगुलर फाइल। अगर जीरो से नहीं बढ़ रही, अगर वो प्रॉपर सेम है, चारों तरफ विड्थ उसकी सेम है, तो आप उसको बोलते हो three square file, three square file. ठीक है, चलिए तो ये बात हुई किसके बारे में, फाइल के बारे में। इसमें से आप किसी भी फाइल को आपके एग्जाम में ड्रॉ कर सकते हो। अब हम देखते हैं सा। सा में सबसे पहले आपके सामने है हेक्सा। मैंने आपको ड्रॉ किया है हेक्सा क्योंकि ये सबसे आसान है, तो आपके पेपर में नाम नहीं आया था, कोई भी बनाना था तो आप हेक्सा बना देंगे। हेक्सा में ये होता है इसका फ्रेम, इस पार्ट को आप बोलते हो ब्लैक कलर का जो पार्ट है इसको आप बोलते हो इसका फ्रेम। ये है इसका ब्लेड, कटिंग ब्लेड, ये है इसका हैंडल, इस पार्ट को आप बोलते हो हैंडल। और यहाँ जी क्या लगा हुआ है, इस एक नट लगा होता है जिससे आप इसको एडजस्ट कर सकते हो, ब्लेड को टाइट और लूज कर सकते हो। ये जो नट होता है जनरली ये एक विंग नट हम इस जगह पर लगाते हैं, विंग नट, है ना। विंग नट मतलब मक्खी के जो पंख होते हैं वो, वो पंख के आकार का होता है। अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ सा, अलग-अलग तरह के सा। तो देखिए ये है क्रॉस कट सा, सबसे पहले क्रॉस कट सा, इसके बाद हेक्सा अभी मैंने आपको बताया, ये है बैक सा। हेक्सा में आप फ्रंट की तरफ दांत होते हैं और बैक सा में जब आप उसको वापस लेके आते हो तब कटिंग होती है, तो ये होता है बैक सा, इसका नाम है। ये है कॉपिंग सा, जनरली प्लम्बिंग में इसको यूज़ करते हैं कॉपिंग सा को। ये है की होल सा। की होल सा को जनरली आप मान के चलिए कोई दीवार है उसके अंदर आपको यूज़ करना है तो वहाँ मतलब काफ़ी छोटी जगह है वहाँ आपको यूज़ करना है तो आप इसका वहाँ यूज़ करते हो की होल सा का, ठीक है। और इसके बारे में तो आपको पता ही है, ये है हैंड सा। आइए देखते हैं सा के बाद ड्रिल बेट।
सबसे आसान ड्रिल बिट है ये। कौन सी ड्रिल बिट है ये? ये सिंपल ड्रिल बिट या ट्विस्ट ड्रिल बिट, इसको हम क्या बोलते हैं? ट्विस्ट ड्रिल बिट। तो इन दो में से कोई भी बोल सकते हैं। और इसका ये साइड व्यू है। इसमें ये जो पार्ट होता है ये होता है शैंक, अलग-अलग में अलग-अलग टाइप की ड्रिल बिट में अलग-अलग शैंक होता है। ये होता है neck, flutes, body, cutting edge, body clearance, land. तो इन सबको आपको अच्छे से देख लेना है और याद रखना है। जब भी आपके एग्जाम में अक्सर ये पूछा जाता है कि ड्रिल बिट की ड्राइंग आपको ड्रॉ करना है। अब हम देखते हैं ड्रिल बिट के टाइप। मेनली ड्रिल बिट तीन तरह की होती है, twist drill, counter bore drill और counter sink drill. Counter bore drill और काउंटर सिंक ड्रिल, इनके अलग-अलग काम होते हैं, इनके अलग-अलग काम भी होते हैं। तो सबसे पहले आप इनके शेप देख लो। ये है ट्विस्ट ड्रिल, ये है काउंटर बोर ड्रिल और ये है counter sink drill. Suppose that आपको कहीं ड्रिलिंग करनी है तो आप कौन सी यूज़ करेंगे? ट्विस्ट ड्रिल को यूज़ करेंगे। कहीं आपको रीमिंग करनी है तो आप रीमिंग ड्रिल को यूज़ करेंगे। ये भी एक टाइप है, रीमर, रीमर बोलते हैं इसको, रीमर ड्रिल या रीमर। अगर आपको कहीं बोरिंग करनी है तो बोरिंग ड्रिल भी होती है एक, जिसमें नीचे ऑगर लगा होता है, हाँ, जनरली ये काउंटर सिंकिंग ऑगर उसमें लगाते हैं हम, काउंटर सिंकिंग ऑगर लगाते हैं। आपने देखा होगा जब बोरवेल कहीं भी डिगिंग होती है, उसकी खुदाई करते हैं तो आप इसको यूज़ करते हो। टैपिंग के लिए यूज़ करते हैं। और काउंटर बोरिंग मतलब काउंटर बोरिंग अभी मैंने आपको बताया था कि काउंटर बोर ड्रिल होती है, तो इसको आप कहाँ करते हो? काउंटर बोरिंग यूज़ कर, काउंटर बोरिंग करने के लिए, ठीक है। चलिए अब जो आपका फोर्थ क्वेश्चन है वो है प्लान एलिवेशन फर्स्ट एंगल में आपको ड्रॉ करने हैं। केवल प्लान और एलिवेशन आपको ड्रॉ करना है, साइड व्यू ड्रॉ नहीं करना है, लेकिन हम आपको साइड व्यू भी बनाकर दिखाएंगे। तो देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन है स्क्रीन पर और इसमें मैंने अलग-अलग मार्क किया है कि आपको फ्रंट व्यू में क्या दिखेगा। तो जो ग्रीन कलर के मार्क हैं ये मैंने आपको बताया कि फ्रंट व्यू में आपको क्या-क्या दिखने वाला है। ये पार्ट आपको फ्रंट व्यू में दिखेगा, ये पार्ट आपको फ्रंट व्यू में दिखेगा। इस पर मैंने ऑलरेडी डॉट लगाए हुए हैं यहाँ दूसरे वाले फिगर में, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये फ्रंट व्यू में आपको क्या दिखने वाला है, केवल ये पार्ट और ये पार्ट। इसके बाद चलिए हम भी कलर चेंज कर लेते हैं और अब देखते हैं कि साइड व्यू में आपको क्या दिखेगा। जब आप साइड से देखेंगे तो साइड व्यू में आपको क्या दिखेगा, आपको साइड व्यू में ये पार्ट दिखने वाला है और ये पार्ट दिखने वाला है और ये पार्ट दिखेगा और आपको ये दिखेगा, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हमको टॉप व्यू में क्या-क्या दिखेगा। तो फिर से हम कलर चेंज करते हैं, रेड यूज़ करते हैं और अब हम देखते हैं कि जब आप ऊपर से देखेंगे, टॉप से देखेंगे तो टॉप व्यू में आपको क्या दिखेगा। टॉप व्यू में आपको ये पार्ट दिखेगा, टॉप व्यू में आपको ये दिखेगा और टॉप व्यू में आपको ये दिखने वाला है और ये दिखने वाला है। इन सभी को मैंने ऑलरेडी मार्क किया हुआ है। चलिए देखते हैं अब हम।
चलिए सबसे पहले हम एक बार जल्दी से हम एक बेस लाइन बन ड्रॉ कर लेते हैं। बेस लाइन के लिए मैं यूज़ करूँगा येलो कलर, पीला कलर। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि फ्रंट व्यू में क्या-क्या दिखेगा। जल्दी से देखिए, ग्रीन कलर से मैं मार्क कर रहा हूँ, ये सभी चीज़ें आपको फ्रंट व्यू में दिखने वाली हैं। चलिए ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले बेस आपको दिख रहा है कि 15 का आपको राइट पार्ट दिया हुआ है और 10 और 10, मतलब 15 प्लस 10 प्लस 10 मतलब 35। आपको 35 का एक लाइन ड्रॉ करना है। 35 के बाद आपको हाइट 40 दिख रही है लेफ्ट से, सो 40 हमने लेफ्ट से ड्रॉ किया 40। इसके बाद आपको 20, तो आपने 20 ड्रॉ किया। इसके बाद नीचे जाना है, कितना ये दिया है 10, ये दिया है 10, टोटल 20 दिया है और ये कितना बचा 20, ये बचा। तो नीचे से 20 ऊपर जाना है और ऊपर से भी 20 ही नीचे आना है। इसके बाद इन दोनों को 15 सेंटीमीटर को 15 एम एम को आपने मिला दिया है। चलिए इसके बाद पीछे वाला पार्ट आप ड्रॉ करते हैं, तो पीछे वाला पार्ट इस तरह से आपको दिखेगा, ये हम ड्रॉ कर चुके हैं। इसके बाद आपको इसकी डायमेंशनिंग कर देनी है, जैसे कि इसका नाम आपको लिखना है, इसमें कितना इसका डिस्टेंस है, जैसे कि 35 है टोटल, 15 प्लस 10 प्लस 10, तो 35 आपने इसका बेस में 35 लिख दिया। इसके बाद आप और लिखिए, जैसे कि 15 कहाँ है, 40 इसकी हाइट है वो लिखिए, 15 आपने लिख दिया। इसके बाद कि टोटल 20 इसकी जो ऊंचाई है आपने वो लिखी। तो इसके सभी एलिमेंट्स की ऊंचाई आपको लिख लिख देना है और लंबाई और चौड़ाई आपको लिख देना है। जैसे कि मैं लिख रहा हूँ, देखिए 20 मैंने लिखा, उसके बाद 20 भी लिखा और 15 इसकी विड्थ मैंने लिख दी है और टोटल विड्थ कितनी है 35, वो मैं ऑलरेडी नीचे लिख चुका हूँ। चलिए इसके बाद अब हम ड्रॉ करने इसकी जो भी लाइंस हैं उसको ड्रॉ कर लेते हैं और इनको सभी लाइंस को एक्सटेंड कर लेते हैं। मैंने आपको कल भी बताया था कि बॉटम की तरफ लाइन को एक्सटेंड करेंगे जिससे कि हम टॉप व्यू बना पाएँ और साइड की तरफ भी एक्सटेंड करेंगे जिससे कि हम साइड व्यू भी बना पाएँ। तो आपके पेपर में साइड व्यू के लिए नहीं बोला था, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि साइड व्यू भी कैसे बनाएंगे, हम ये भी देखेंगे। इसके बाद चलिए हम ड्रॉ करते हैं टॉप व्यू या साइड व्यू ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए पहले तो साइड व्यू में देखिए जो भी मैंने ब्लू कलर से मार्क किए हुए हैं ये सभी चीज़ें आपको साइड व्यू में दिखने वाली हैं। अच्छे से देखिए और आपको दिखेगा ये, ठीक है। तो एक सी टाइप का सेक्शन और पीछे वाले रेक्टेंगुलर सेक्शंस। सी टाइप का जो सेक्शन है उसकी टोटल लेंथ कितनी है 10, तो सबसे पहले मैंने बनाया 10, आगे वाला पार्ट मैंने बनाया 10, इसके बाद 10 वाले की हाइट है 20, तो मैंने 20 तक ड्रॉ किया। फिर इसकी हाइट है 10, तो मैंने 10 तक ड्रॉ किया।
इसके बाद इसकी लंबाई 30 दी है मुझे तो मैंने 30 ड्रॉ किया, वहाँ से बॉटम 10 तो मैं 10 आ गया, फिर राइट 10 तो मैं 10 आ गया, और उसके बाद ऊंचाई दी है 20 तो मैंने 20 ड्रॉ कर लिया। इसके बाद यहाँ से आपको दिया है, इसकी लंबाई दी है 10 सेंटर की तो सेंटर के बाद टोटल आपको पता है कि 50 है, बीच में 10 है तो 20 राइट में और 20 लेफ़्ट में आपने ड्रॉ किया। फिर आपने ऊंचाई इसकी ड्रॉ कर ली टोटल टोटल ऊंचाई आपको बन गई। तो इस तरह से सी वाला पार्ट आपने बना लिया। इसके बाद पीछे का जो पार्ट है, चलिए हम वो ड्रॉ करते हैं। तो आपने ये पार्ट बना लिया, इसके बाद इस पार्ट को भी बनाना है। तो हमने एक 20 की लाइन और 20 से फिर आपने 20 ही नीचे, इस तरह से अब आपका साइड व्यू बनकर तैयार हो गया। इस साइड व्यू में भी अब आपको क्या करना है, इसका नाम लिखना है और सभी डायमेंशंस अच्छे से लिख देनी है। जैसे कि 10 मैंने डायमेंशन लिखी 10 मैंने लिखा इस 10 को भी लिखा और मुझे लिखना है बीच में 30 तो मैंने बीच में लिखा 30। इस 30 को लिखने के बाद अब मैं लिखूँगा 20 और इसकी हाइट है 10 इनिशियल हाइट, तो मैंने 10 भी लिखा। इसको भी आप एक्सटेंड करके दिखाइए अच्छे से। जब आप इसको एक्सटेंड करके दिखाएंगे तो पता चलेगा कि ये कहाँ तक की हाइट है। तो एक लाइन हम एक्सटेंड और कर लेते हैं। चलिए इसके बाद हम लिखते हैं टॉप की, इसकी भी जो विड्थ है वो है 10, इसके राइट पार्ट की विड्थ है 20। इस वीडियो को आप अच्छे से देखो, बार-बार देखो, पॉज कर करके देखो और इसकी प्रैक्टिस भी करना। सिर्फ देखने से काम नहीं चलेगा, इसको आप ड्रॉ करके भी देखो कि आप बना पा रहे हो या नहीं। तो इस तरह से आपने साइड व्यू पूरी तरह से बना लिया। अब हम इसका टॉप व्यू बनाएंगे। तो देखिए टॉप व्यू में आपको क्या-क्या एलिमेंट्स दिखेंगे और आपको दिखेगा बॉटम का ये पार्ट। जब आप इसको ऊपर से देखने वाले हैं तो उसको आप क्या बोलते हैं, टॉप व्यू। तो आपको टॉप व्यू में ये रेड वाले जो पॉइंट्स मैंने लगाए हैं ये आपको टॉप व्यू में दिखने वाले हैं। चलिए इसको ड्रॉ करते हैं। हमेशा फ्रंट व्यू के नीचे टॉप व्यू बनता है, तो सबसे पहले 35 की एक लाइन हम ऊपर वाला पार्ट पहले बनाते हैं। हमेशा जो पार्ट आपको ऊपर हो वो आप पहले बनाओ, जो नीचे है वो बाद में बनाओ, जो आगे है उसको पहले बनाओ, जो पीछे है उसको बाद में बनाओ। तो चलिए हम जो पार्ट ऊपर है, सी टाइप का एक पार्ट था ऊपर, उसको हम बना रहे हैं। 10 30 इस तरह से आपने इसको ड्रॉ कर लिया और फिर एक लाइन और एक लाइन 10 की और इसको वापस मिला दिया। तो आपने ये ऊपर वाला जो पार्ट था ये आप अब आप ड्रॉ कर लिया आपने। अब हम ये जो नीचे वाले एलिमेंट्स हैं इनको भी बनाएंगे। नीचे के एलिमेंट्स आप डायरेक्टली आप इस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं। एक तरफ 15 है और एक तरफ 20 है। 15 और 20 को आप इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। इसी तरह से आपके लेफ़्ट में भी है, मतलब ऊपर भी है, तो आप इसको भी 15 और 20 को इस तरह से एक रेक्टेंगल बनाकर ज्वाइन कर देंगे। इसकी भी अब हमको क्या करना है, डायमेंशनिंग कर देना है अच्छे से।
हमको डायमेंशनिंग करते वक्त बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। ड्रॉ जब हम इसको करेंगे तब भी अच्छे से हमको ध्यान रखना है कि कौन सा एलिमेंट कितना है। इस वीडियो को आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel ITI Adda by Lalit sir पर। इसको हम बनाएंगे ट्वेंटी और ये है थर्टी, फिर टेन, टेन हम ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से आप सभी एलिमेंट्स के लिए लिख सकते हैं कि वो उसकी क्वांटिटी कितनी है, मतलब उसकी लेंथ कितनी है, उसकी विड्थ कितनी है और उसकी हाइट कितनी है। सभी के लिए आप अच्छे से लिखिए जिससे कि, और मैक्सिमम को लिखिए जिससे कि सभी को पता चले कि आपने कितना ड्रॉ किया है। इतना करने के बाद आपको लिखना है कि कौन सी चीज़ फ्रंट व्यू है, कौन सी चीज़ टॉप व्यू है, कौन सी चीज़ साइड व्यू है। हमेशा जनरली इसको हम नीचे ही लिखना चाहिए, लेकिन अभी हमने जगह उतनी नहीं छोड़ी थी, तो चलिए इसको अब हम ऊपर लिख देते हैं। बाकी आप लोग इसको हमेशा नीचे लिखने की कोशिश किया करिए। लिख तो हम कहीं भी सकते हैं, लेकिन जनरली हमको इसको नीचे लिखना चाहिए। हर व्यू, हर चीज़ का हमको, हर ड्राइंग का एक स्केल होता है, वो भी साथ में लिखना चाहिए। तो हमने फ्रंट व्यू लिखा, साइड व्यू लिखा और इसी तरह से टॉप व्यू लिखा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you.